नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो के अंदर। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल के अंदर का जो hotspot होता है उसके अंदर आप लोग डिवाइस कनेक्शन लिमिट, यानी कि दोस्तों कितने डिवाइसेस मैक्सिमम आपके डिवाइस के साथ में connect हो सकते हैं, वो दोस्तों अगर आपको देखना है तो उस सारी चीज़ों को मतलब किस तरह से आप लोग सेट कर सकते हो कि हमारे hotspot के साथ में बस दो ही लोग connect होने चाहिए या एक ही लोग connect होना चाहिए, मतलब एक ही बंदा अगर आपको hotspot के अंदर connect होना चाहिए, ऐसा अगर आपने device limit लगाना है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, ताकि आज के इस वीडियो के अंदर मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाला हूँ, आपको डिटेल में समझ में आ जाएगा किस तरह से device limit लगाते हैं और आप ज़्यादा जो लोग connect होते हैं उनसे आप लोग बच सकते हो और मैक्सिमम एक दो डिवाइसेस आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को शुरू कर दे, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। सो, यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर सिंपली आपको क्या करना है, ऊपर से नीचे की साइड में स्क्रॉल कर देना है और यहाँ पर आपको hotspot का डायरेक्टली ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। हालांकि इसको मैंने ऑन करके रखा है, इसको ऑफ कर देता हूँ। सो, इस तरह से आपको यहाँ पर सारे जो टोगल्स है वो देखने को मिल जाते हैं, उनमें आपको यहाँ पर hotspot नाम से एक टोगल देखने को मिल जाएगा। सिंपली आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर इसके ऊपर आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है, मतलब उसके ऊपर दबा के रखना है। उसके बाद में आपके साथ में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पर नेम आ जाएगा और यहाँ पर पासवर्ड आपका जो भी है आपके डिवाइस के अंदर आपका पासवर्ड शायद यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अगर आपके डिवाइस के अंदर थोड़ा बहुत इंटरफेस अलग आ जाता है तो इतनी कोई डरने की बात है ही नहीं। सिंपली आपको यहाँ पर नीचे की साइड में जो मोर वाला ऑप्शन है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जो ब्लू आइकॉन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग इसके ऊपर क्लिक कर दोगे आपके सामने कुछ इस तरह का पूरा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर सिंपली यहाँ पर जो कनेक्शन मैनेजमेंट वाला एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक कर दोगे यहाँ पर तीन ऑप्शंस मिल जाते हैं, ब्लैक लिस्ट वाला, डिवाइस कनेक्शन लिमिट और data usage limit. Data usage limit हमने पहले वीडियो के अंदर ही बताया था कि किस तरह से आप लोग डेटा यूजेज लिमिट लगा सकते हो, उसके ऊपर भी वीडियो बन चुका है। अभी हमारा जो मेन वीडियो, इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है डिवाइस कनेक्शन लिमिट, यानी कि दोस्तों hotspot के साथ में कितने डिवाइसेस मैक्सिमम connect हो सकते हैं ये हमें यहाँ पर सेट करना है। सिंपली हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर डिवाइस कनेक्शन लिमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे सामने नीचे की साइड में काफ़ी ज़्यादा नंबर्स वगैरह आएंगे। तो ये नंबर्स दस तक नंबर्स है, मतलब कि मैक्सिमम दस लिमिट्स, मतलब दस डिवाइसेस हमारे मोबाइल के साथ में hotspot के साथ में connect हो सकते हैं। यहाँ पर आपको जितने भी डिवाइसेस रखने हैं, अगर आपको चाहिए कि एक ही बंदे को मैं hotspot दे रहा हूँ वही connect होना चाहिए और वो connect होने के बाद में कोई और बंदा connect नहीं होगा, तो उसके हिसाब से यहाँ पर आपको वन सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पर मैं भी वन कर देता हूँ। सो, इसका मतलब क्या होगा कि मैं hotspot दूंगा तो एक ही बंदा connect हो पाएगा, अगर दूसरा बंदा connect करने की कोशिश करेगा वो connect ही नहीं हो पाएगा। लेकिन मान लो अगर hotspot दे रहे हो आप लोग एक बंदे को और उसको connect होने से पहले अगर आपने दूसरे डिवाइस को connect कर लिया तो आपको क्या करना है, उस चीज़ के अंदर आपको उस डिवाइस को जो डिवाइस connect हुआ है उसको ब्लॉक कर देना है। मतलब कि जो दूसरा बंदा होगा जिसने उससे पहले connect कर लिया फिर इसका connect नहीं होगा ना, एक डिवाइस सिलेक्ट करने की वजह से उसका connect हो गया, मतलब कि इसका connect नहीं होगा, तो वो जो connect होगा उसको आप लोग डायरेक्टली ब्लॉक कर देना। ब्लॉक करने के बाद हमारा जो मेन डिवाइस है जिसको हमें connect करना है, जो आपका अच्छा दोस्त होगा जो कुछ भी है, सो, उसको अगर आपको connect करना है तो इसको ब्लॉक करने के बाद वो ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा और आपके डिवाइस के साथ में, आपके hotspot के साथ में कोई भी connect नहीं होगा। फिर आपका ये वाला जो अच्छा वाला दोस्त है जो आपका मेन आपको जिसको hotspot देना है वो बंदा यहाँ पर connect कर सकता है।
तो ये सब चीज़ें आप लोग कर सकते हो। फिलहाल आपको यहाँ पर जितना भी डेटा मतलब जो कनेक्शन लिमिट है, यहाँ पर आप लोग इस तरह से कनेक्शन लिमिट सेट कर सकते हो। मैंने यहाँ पर एक के ऊपर लाया है, आप इसको स्क्रॉल करके चेंज कर सकते हो। जितना आपको लगाना है, मैं यहाँ पर वन लगा रहा हूँ, अपने हिसाब से आप लोग लगा सकते हो। यहाँ पर आई थिंक सारे लोग एक ही लगाएंगे। फिर इसके ऊपर आपको कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देना, जो कि नीचे की साइड में ब्लू आइकॉन के अंदर देखने को मिल रहा है। सिंपली इसके ऊपर हम लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो डिवाइस कनेक्शन लिमिट ये हमारा वन के ऊपर आ चुका है। तो यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, सारी चीज़ें हो गई। अभी हमारा जो hotspot है नियर अबाउट मतलब इसी तरह से चल रहा है। तो अभी जब हमना हमने जब hotspot ऑन किया, hotspot ऑन करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जीरो devices कनेक्टेड। तो मतलब कि अभी तक जीरो devices कनेक्टेड है। जैसे ही एक डिवाइस connect हो जाएगा उसके बाद में जो दूसरा ट्राई करेगा फिर दूसरे बंदे का वहाँ पर connect नहीं होगा, क्योंकि हमने यहाँ पर एक डिवाइस की यहाँ पर लिमिट सेट कर दी है। सो दोस्तों इसी तरह से आपको अपने hotspot के अंदर डिवाइस कनेक्शन लिमिट को सेट करना होता है, मतलब कि जिससे आप लोग क्या कर सकते हो कि, कि जो ज़्यादा लोग connect होते हैं उनसे आप लोग बच सकते हो और लिमिटेड devices को आप लोग यहाँ पर कनेक्ट कनेक्शन दे सकते हो। आई होप आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो के लिए Like Share Subscribe कर देना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you so much for watching this video.